Hello friends, welcome to my channel, explore with Abisha और आज हम जा रहे हैं अपनी अल्टोस को लेकर 3rd service के लिए तो आपको हम 3rd service में क्या-क्या हुआ और शोरूम ने क्या-क्या किया हमारे गारी के साथ वो सारे details और कितना हमें cost पड़ा वो सारे details हम आपको बताएंगे सो चलिए आगे service center में जाते हैं और वहाँ पर अगर उन्होंने अलाओ किया तो वहाँ पर मैं वीडियो बनाऊंगा नहीं तो at the end service से निकलने के टाइम में मैं आपको बताऊंगा की गाड़ी में क्या-क्या किया गया चलिए आगे service center में रूलते हैं गाड़ी अभी जो है service center में अंदर लग चुकी है service होने के लिए और job card वेगरा इस बन चुका है बस अभी mechanic का बेट हो रहा है mechanic जो आ चुका है और अभी engine का नीचे screw निकाला जा रहा है अभी engine बाहर आएगा और इसके बाद नया engine oil डलाईगा तो हमारे गाड़ी में यह engine oil डलेगा अभी गाड़ी का tire कुला गया है और इसका brake pad निकाली ते brake pad क्लीन किया जाएगा यह भी दूसरा tire कुल रहा है कर जाएगा अभी ज़ए सर्वेश हो गया है और जाड़ी के लिए लगी गया है जाड़ी बाच के लिए लगी है जाड़ी बाच के गारा है जिसने अभी तोवज़ा सेंटों करेगा स्क्रीपहश जाएगा कर दो कर दो दो हम दो कार कर थर्ड सर्विस करा के घर आ चुके हैं तो आपको हम भी विव देंगे कि हमारे सर्विस में क्या क्या थर्ड सर्विस में हमें गाड़ी के साथ किया गया है अब गाड़ी के अंदर आ जाते हैं और आपको बताते हैं कि चा क्या किया गया है तो इगनिशन पर आउन कर रहे थे हैं और इंजिन और 3.5 डिटर इसमें इंजिन और आता है कैस्टोल का इंजिन और इन ने डाला है प्यूर सिंथेटिक और एयर फिल्टर चेंज किया है और गाड़ी को वाश किया थर्ड सर्विस में इसके अलावा इसके अलावा उन लोग ने टायर ओपन करके जो ब्रेक तो अभी जो टोटल बिल हमारा गाड़ी का बना है को हम आपको बता देते हैं तो बिल मैंने यहां पर रखा है लब बॉक्स में टोटल बिल जो है वो 3,359 का इन लोग ने बना है और इसमें मैं आपको बतायाता हूं क्या-क्या चीजे उन लोग ने लगाई हैं तो इसमें उन्होंने एक मेंशन किया है 3.5 लिटर का इंजिन और जिसका प्रैस उन्होंने दिया है जी सती और जो भी रखा लगाते हैं तुसर्ओं लोग लगाते हैं सारा मिला के thrilled 2019 του 2019 रूपीस का और Deep primeira ऑईल फिल्टर फिल्टर ईनों लगाई है 171 रुपीस का और Air फिल्टर उनों लगाया 860 रुपीस का और जो क्लो गाड़ी का कभर और करते हैं उसका पैसा वेकार में ले लिया है वो सब कुछ लगाया नहीं था 10 रुपया स eldest क्लोर लिया है का और वांचे जो क्वेजर क घुर्ण की चैप वो इसका ड 하면 था तो मैंने कभी खोला था नहीं लेकिन उन लोगों ने वह चेंज किया तो उसका पएसा उन्हों नहीं जौड़ा मैंने भूले है तो पहले से मेश एमेज है तो नहीं पुले कि कैप अंदर एक rings लगता व्शर जिसको बोलते है इसका थाटीtechnा रूपी즈 ले लिया है और वॉशर ट्यूब का उन्होंने वन हन्होंने ट्यूब्ट ने लिया है जो उसमें ऐस एयर ट्यूब्त रहता है विंडशील के उपर पानी फिकता है, उसका एक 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 यूब रहता है, जो मेरा कट गया था, तो उसका 114 रूपीज लिया है, और फ्री सर्विस जो लेबर चार्ज नों का 700 रूपीज रहे, वो उन्होंने नहीं लिया है, वो 0 है, इतना मिला के सारा, उन्होंने टैक्स मिला के टैक्स उन्होंने 513 रूपे लिया है, और 3,359 रूपीज का उन्होंने बिल दिया, तो जहां तक बताएं कि सर्विस एक्स्पीरियंस जो रहा, नने सर्विस जो है, हजारी बाग में कराएं, जारखन में, बासुदेव आटो में, तो वहां पे जो इंप्लोईज लोग ह वह मतलब बहुत ही पॉलाइट है, आप जो बुलिएगा हो सुनेंगे, जो भी इशू बताएंगे, वह चेक करेंगे, लेकिन सर्विस जो है, लास्ट ताम जो मैंने कराएं तो उस ताइम पे बहुत ही अच्छा रिस्पॉंस था, और टाइमिंग भी जो लिया, वह बहुत लिया है, लॉक चेंज करने का रिक्वेस्ट लिया है, बोला, तीन-चार दिन में आपका लॉक आ जाएगा, फिर हम आपका सेट फिक्स कर देंगा, मैं आपको तोड़े दिर में सीट भी दिखाऊंगा, पीछे क्या क्या लॉक डैमेज हुआ है, सीट कवर मैंने जब लगा जाता है, तो उसके वज़े से लॉक के अंदर से बार बार निकलते निकलते वो डैमेज हो गया, तो उसका उन्होंने बोला कि चेंज वो लोग कर देंगे, और मेरा जो स्टार्ट स्टॉप बटन आपने देखा था, वो भी मैं आपको दिखा देता हूं, यह स्टार्ट तो इसके लिए मैंने बोला, तो उन्होंने बोला कि वारंटी में क्लेम कर सकते हैं, तो उन्होंने इसका रिक्वेस्ट लिया, बोला कि कुछ दिन में हम आपको कॉंटैक करेंगे इसको रिप्लेस्मेंट के लिए, तो देखे, देखते हैं कितने टाइम में वो लोग नीचे करता हूं तो यह सीड जो है अंदर की और चला जाता है यहां पर और जब में उपर करता हूं तो यह बाहर क्यों धका देता है तो उसके वज़े से जो इसका लॉग आप देखिए कुछ इस तरह से देखिए और उस साइड में बहुत ही हेवी आदमी कोई बैठ गया था जिसके वह वहां पर देंट हो गया है उन्होंने बुले नया लॉक आने के बाद इसे हम फिक्स कर देंगे अचा रहा और आपका जो भी जा तक बोलिये कि मैंने तीन जगे पर अपनी गाड़ी को लेके गया था थी शर्वी सेंटर्स में लेके किया हूं पहले मैं लेके यह था यही पर जारकन में फर्स्सर्विस के लिए तो इस ताइम में फर्स्सर्विस नो ऐसा कुछ करते नही गाड़ी वाश करते हैं पॉलिश करते हैं और दो देते हैं आर तीसरी बाद जो मैंने लास्ट वीडियो डाला था जिसमें चुहे ने मेरा विंडशिल का पाइप बोल्माइब बाइपर का तो उस पाइप के लिए में लगया था और वहां के employees लोग का भी response हो था, जैसे एक बंदा आया, उसको मैंने कुछ बताया, वो चला गया, यहां सर दिखवा देता हूं, और उसके बद दुबारा उसने उसको चेक ही नहीं किया तो चेक नहीं किया, मतलब वहां का मुझे service और employee का behavior ठीक नहीं लगा और यहां वासुदेब का employees का behavior और वगरब बाकिस सब कुछ अच्छा है और यही है कि वहां पे कुछ चीजे जो है, जैसे parts जो है, जल्दी available नहीं रहता है मतलब अगर आप उनको बोलिएगा, वह order करेंगे, कुछ टाइम में आएगा तो call करेंगे, contact करेंगे, लेकिन fix ज़रूर करेंगे आपको resolution उसका मिलेगा तो service जो है, मतलब बोल सकते हैं, location पे ही, बोलिएगी, depend है किसी location पे अच्छा service मिलता है, Tata में किसी location पे, मतलब अच्छा service नहीं मिलता है तिन ही लोग को उसी show room से, उसी service center से अच्छा service मिल जाता है तो उसके लिए Tata को देखना चाहिए, अपने employees लोग को बताना चाहिए कि जो भी गाड़ी आए हर एक single गाड़ी के उपर response उनको same अच्छे से ही देना चाहिए क्योंकि हर लोग पैसा लागा कहीं गाड़ी देते हैं और आपके company का गाड़ी लिया है, तो आपकी responsibility है कि उस customer को आप satisfy कीजिए जो भी दिक्कते हैं उसको आप clear कीजिए तो ऐसा अभी थोड़ा बहुत lag वहां पे है फिर भी compare करें पहले के according तो जो टाटा की service है वो बहुत ही सुधर चुकी है, मतलब पहले से बहुत ही बहतर हो चुकी है लेकिन अभी भी कुछ चीज में quality के चीज में उनको काम करने का ज़रोत है तो यह था मेरा थर्ड सर्विस का review थर्ड सर्विस जो हमारे गाड़ी का वो उसके बारे में हमने आपको बताया और जो भी चीजे हुन लोगों ने गाड़ी में की वो सब में आपको बतायी जाधा खास कुछ किया नहीं इंजिन ओयल फिल्टर एयर फिल्टर ब्रेक पैड क्लीन गाड़ी वाश गाड़ी आपको डेलिवर तो बस इतना ही किया तो यह वीडियो जो है यहीं तक था अगर वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को शेर कीजिए लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं हम आपको इसका रिस्पाउंड करेंगे हमें जो भी जानकरी होगी हम कोशिश करेंगो उसको क्लियर करने का बताने का तो इसी तरह हमारे हमें सपोर्ट करते रहिए तब तक के लिए धन्यवाद बाई बाई टाटा